जय हिंद साथियों, मैं आप सभी का आपके अपने परिवार जीएस फोकस में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम 1500 प्लस टॉपिक सीरीज़ के फिफ्थ पार्ट के ऊपर डिस्कस करेंगे। इसमें हम 15 मिनट में टॉप 100 क्वेश्चन देखेंगे। यह आपके सभी स्तर के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और ख़त्म करते हैं। किसे भारत की सबसे ऊंची सुरंग के रूप में मान्यता मिली है? तो दोस्तों सेला सुरंग अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलता है, दुनिया की सबसे लंबी ट्विन लेन टनल। भारतीय वायुसेना ने दुनिया के पहले एयरलिफ्ट पोर्टेबल अस्पताल भीष्म का सफल परीक्षण कहाँ किया है? दोस्तों भारतीय वायुसेना ने आगरा में, ठीक है। किस बैंक ने भारत का पहला virtual credit card Pixel launch किया है? तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है एचडीएफसी बैंक ने। किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस लॉन्च किया है? तो दोस्तों जापान ने। किसने Oxford book store book cover पुरस्कार 2024 जीता है? तो दोस्तों भावी मेहता ने। किस बैंक ने अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबर के माध्यम से एनआरआई के लिए यूपीआई की शुरुआत की है? तो दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक ने। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों रॉटरडम नीदरलैंड में। नासा ने किसे अपना पहला चीफ एआई ऑफिसर नियुक्त किया है? तो दोस्तों डेविड साल्वागिनी को, ठीक है। इनका नाम क्या है? डेविड साल्वागनिनी। स्कॉट फ्लेमिंग को किस देश की पुरुष बास्केटबॉल का मुख्य खिलाड़ी के रूप में, ठीक है, मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों भारत में, ठीक है। स्कॉट फ्लेमिंग को, ठीक है, पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य चीफ नियुक्त किया गया है, ठीक है, और कोच के रूप में वही। वैश्विक प्रेषण के मामले में दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों भारत। किसके मामले में? वैश्विक प्रेषण के मामले में। किस देश की कंपनी ने मोमबत्ती के मोम से चलने वाली रॉकेट का परीक्षण किया है? तो दोस्तों जर्मनी के। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए श्रीलंका का आधिकारिक प्रायोजक कौन नियुक्त हुआ है? तो दोस्तों अमूल ने। टी ट्वेंटी तीन सौ पचास विकेट का आंकड़ा छूने वाला पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दोस्तों युजवेंद्र चहल, ठीक है। तो इन्होंने 350 विकेट का आंकड़ा छू लिया है, तो आपको पता होना चाहिए किसमें, टी ट्वेंटी, ठीक है। किस राज्य सरकार ने पिरुल लाओ पैसा पाओ अभियान शुरू किया? तो दोस्तों उत्तराखंड, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपको देखने को मिलेगा एग्जामों में, ठीक है। वेल्थिएस्ट सिटीज रिपोर्ट 2024 में विश्व में सबसे अमीर शहर किसे घोषित किया गया है दोस्तों? तो वेल्थिएस्ट सिटीज रिपोर्ट में न्यूयॉर्क को विश्व का सबसे अमीर शहर घोषित किया गया है, ठीक है। वेल्थिएस्ट सिटीज रिपोर्ट 2024। भारत, भारत फ्रांसीसी सैन्य अभ्यास शक्ति 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों मेघालय में किया गया है, ठीक है। क्या नाम है? भारत फ्रांसीसी सैन्य अभ्यास शक्ति। अगर पूछा जाए अभ्यास शक्ति किन देशों के बीच में होती है? भारत और फ्रांस की सेना के बीच में, ठीक है। ये मेघालय में आयोजित किया गया है। टी ट्वेंटी में 350 विकेट का आंकड़ा युजवेंद्र चहल ने छू लिया है। किसने भारतीय नौसेना के चीफ ऑफ पर्सनल का पदभार संभाला है? तो दोस्तों संजय भल्ला जी ने। किसने भारतीय नौसेना के चीफ ऑफ पर्सनल का पदभार संभाला? संजय भल्ला जी। हवा से सी ओ टू निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र कहाँ खोला गया? तो दोस्तों आइसलैंड में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। हवा से सी ओ टू निकालने का सबसे बड़ा संयंत्र। कौन सा देश यूएन में सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई हुआ है? तो दोस्तों फिलिस्तीन।
किस एडटेक कंपनी ने टाइम की वैश्विक रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो दोस्तों इमिरेट्स, इमेरिट्स। यूनिसेफ इंडिया की नेशनल एम्बेसडर कौन बनी है? तो दोस्तों करीना कपूर, यूनिसेफ इंडिया की नेशनल एम्बेसडर। कौन संयुक्त राष्ट्र जलवायु निधि बोर्ड की मेजबानी करेगा? तो दोस्तों फिलीपींस। पेटीएम पेमेंट बैंक ने किसे अपना नया सीईओ बनाया है? तो दोस्तों अरुण बंसल जी को। नीति आयोग के एसडीजी यानी आ, क्या है sustainable development goal India index 2023-24 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों केरल। केरल का नया नाम केरलम रखा जाएगा। किसने वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लीजेंड्स का खिताब जीता है? तो दोस्तों भारत ने वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लीजेंड्स का खिताब भारत ने जीत लिया है। किसने रिकॉर्ड सोलहवीं बार कोपा अमेरिका का खिताब जीता है? तो दोस्तों अर्जेंटीना ने। किसे सूरीनाम में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया? तो दोस्तों सुभाष प्रसाद गुप्ता जी को। चलिए बात करते हैं अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों पे। किस हॉलीवुड अभिनेत्री ने कांस फिल्म फेस्टिवल में पाल्मो डी ओर से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों कौन सी अभिनेत्री हैं? तो मेरिल स्ट्रीप को पाल्मो डी मोर के पुरस्कार से सम्मानित किया। पाल्मे डी, ठीक है, ये एक पुरस्कार है। किस राज्य के अजरक को जीआई टैग मिला है दोस्तों? तो गुजरात कच्छ के। किसने मैड्रिड ओपन टेनिस का एकल खिताब जीता है? तो दोस्तों ईगा स्विस्टिका एवं एंडे रूबलेव ने, ठीक है। तो मैड्रिड ओपन टेनिस का एकल खिताब ईगा स्विएस्टक एवं एंडे रुबलेव को, ठीक है। किस देश ने भारतीय क्षेत्र को दर्शाने वाला सोलह रुपए का नोट जारी किया है? तो दोस्तों नेपाल ने भारतीय क्षेत्र को दर्शाने वाला सोलह मतलब सौ रुपए का नोट जारी किया है। किस देश ने आधिकारिक तौर पर भारतीय योग पद्धति को अपनाया है? तो दोस्तों पाकिस्तान ने। कौन भारतीय महिला हॉकी टीम की नई कप्तान बनी है? तो दोस्तों सलीमा टेटे, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान Salima Tete. Laureus world sportsman of the year 2024 award किसको दिया गया है? तो दोस्तों नोवाक जोकोविच को, जो सर्बिया के एक प्रमुख टेनिस खिलाड़ी हैं, ठीक है, नाम है नोवाक जोकोविच, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी कहाँ लगाई गई है? तो दोस्तों नई दिल्ली में। न्यूज़ वीक ने किसे भारत का सर्वश्रेष्ठ निजी अस्पताल घोषित किया है? तो दोस्तों मेदांता गुरुग्राम को। कौन? न्यूज़ वीक ने। हार्वर्ड कार्यक्रम शुरू करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन बन गया है? तो दोस्तों बताइए उसका नाम। उसका नाम है चंडीगढ़ विश्वविद्यालय। किस देश की गायिका जिनका नाम है रेजवाना चौधरी बान्या को पद्मश्री पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों ये बांग्लादेश की हैं। भारत का सबसे हल्का बुलेट प्रूफ जैकेट किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो दोस्तों डीआरडीओ के द्वारा। दुनिया का सबसे सस्ता पासपोर्ट किस देश का बना है? तो दोस्तों यूएई का। किसे लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों अमिताभ बच्चन जी को।
कौन सी कंपनी विश्व फीफा फीफा विश्व कप की प्रायोजक बनी है? तो दोस्तों अरामको, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप। किसने भारत का पहला अपग्रेडेबल एटीएम लॉन्च किया है? तो दोस्तों हिताची पेमेंट सर्विस ने। इंडिया टुडे की किस एआई एंकर ने वैश्विक मीडिया पुरस्कार जीता है? तो दोस्तों सना ने, ठीक है, जो एक एआई एंकर हैं और इन्होंने विश्व वैश्विक मीडिया पुरस्कार जीता है। किसे गोल्डमैन इन्वायरमेंटल पुरस्कार 2024 दिया गया है? तो दोस्तों गोल्डमैन इन्वायरमेंटल पुरस्कार आलोक शुक्ला जी को मिला है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण नाम है। किसने offline QR code based scan at and pay सेवा लॉन्च की है? तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट कीजिएगा। ये देखिए offline QR code based scan and pay सेवा लॉन्च की है तो दोस्तों क्रेड ने, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब ऑफलाइन मोड पे भी क्यूआर से पे मतलब पेमेंट होगा। किसे सरकार द्वारा प्रतिष्ठित नवरत्न का दर्जा मिला है? तो दोस्तों इसका नाम है इरेडा, इसका फुल फॉर्म है Indian renewable energy development agency. Asia की पहली स्वास्थ्य अनुसंधान संबंधित प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा ट्रांसलेशन स्वास्थ्य एवं प्रौद्योगिकी संस्थान का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों फरीदाबाद में। केंद्र सरकार ने बीएसएनएल का नया अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो रॉबर्ट जेरार्ड रवि को। विंबलडन विमेंस सिंगल 2024 का खिताब किसने जीता है? तो उनका नाम है बारबोरा क्रेजिकोवा। किसने रिकॉर्ड चौथी बार रिकॉर्ड चौथी बार यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप जीता है? तो दोस्तों स्पेन ने। आईक्यू एयर के विश्व वायु गुणवत्ता सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों काठमांडू। यूनेपा ने कितने वर्षों में भारत की जनसंख्या दुगुनी होने का अनुमान लगाया है? तो दोस्तों 77 वर्षों में। विश्व का पहला मनिंजाइटिस वैक्सीन किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों नाइजीरिया ने। किसे टाइम्स मैगजीन की दुनिया के सब हंड्रेड सबसे प्रभावशाली लोगों में की लिस्ट में शामिल किया गया? तो दोस्तों आलिया भट्ट को, ठीक है। तो टाइम मैगजीन की दुनिया में हंड्रेड सबसे प्रभावशाली लोगों में आलिया भट्ट सम्मिलित हो गई हैं। कहाँ की तिरंगा बर्फी को जीआई टैग मिला है? तो दोस्तों वाराणसी को। भारत ने किस देश को ब्रह्मोस मिसाइलों की पहली खेप दिया है? ठीक है, तो फिलीपींस को। किसे मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? तो दोस्तों उत्साह पटनायक जी को। इसरो ने किस वर्ष तक मलबा मुक्त अंतरिक्ष हासिल करने का निर्णय लिया है? तो दोस्तों इसरो ने 2030 तक मलबा मुक्त अंतरिक्ष हासिल करने का निर्णय लिया है, आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया था? तो दोस्तों उसैन बोल्ट को, जो जमैका के एक धावक हैं। विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन किस देश में संपन्न हुआ है? तो दोस्तों नीदरलैंड में। भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट का उद्घाटन कहाँ पे किया जाएगा? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश में।
किसे आईआईएफटी के कुलपति के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों राकेश मोहन जोशी। आईएफटी का फुल फॉर्म क्या है? Indian Institute of Foreign Trade, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए, भारतीय विदेशी व्यापार संस्थान, जिसकी स्थापना 2 मई उन्नीस को की गई है, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 में कौन से इस पर है? तो दोस्तों एमआईटी। किसे हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों कृष्ण प्रकाश जी को। न्यूयॉर्क इंडिया फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों सान्या मल्होत्रा ने। क्या नाम है? Sanya Malhotra, New York India film festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री। हल्ला टॉमस डीर किस देश की नई राष्ट्रपति बनी है? तो दोस्तों आइसलैंड की। नाम है इनका हल्ला टॉमस डाटीर। किसने World Press Photo of the Year 2024 का पुरस्कार जीता है? तो World Press Photo of the Year का पुरस्कार मोहम्मद सलेम ने जीता है। कहाँ की सोमपेन जनजाति ने पहली बार मतदाता में भाग लिया? तो दोस्तों ग्रेट निकोबार की सोमपेन जनजाति ने भी इस बारी मतदान में भाग लिया है। किसे भारत में ओपन एआई का पहला कर्मचारी नियुक्त किया गया? तो दोस्तों प्रज्ञा मिश्रा जी को। भारतीय भारतीय मिल्क ब्रांड नंदनी आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप में किस टीम का स्पॉन्सर्स बनेंगी? तो दोस्तों ये स्कॉट स्कॉटलैंड और आयरलैंड की, ठीक है। तो भारतीय मिल्क ब्रांड, इनका नाम है नंदिनी, ठीक है, नंदिनी मिल्क ब्रांड है एक, वो आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप में स्कॉटलैंड और आयरलैंड का स्पॉन्सर बनेगा, ठीक है। किस देश में पहली हिंदी रेडियो प्रसारण शुरू हुआ है? तो दोस्तों कुवैत में। प्रतिष्ठित के I S S मानवतावादी सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों रतन टाटा जी को। हाल ही में लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर किसे नियुक्त किया गया? तो उनका नाम है भर्तृहरि महताब जी। संयुक्त राष्ट्र की किस संस्था ने ब्रिटिश अभिनेता थियो जेम्स को ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों यूएनएचसीआर ने। किसको बताइए, किसको नियुक्त किया है? ब्रिटिश अभिनेता थियो जेम्स को ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया है। किसने? संयुक्त राष्ट्र ने। विजय खंडूजा को किस देश में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों कैमरून के, ठीक है। नाम क्या है? विजय खंडूजा जी को, ठीक है, ये भारत के हैं। सतहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष नियुक्त कौन हुए हैं? तो दोस्तों अपूर्व चंद्रा जी। तो सतहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा के अध्यक्ष अपूर्व चंद्रा जी बन चुके हैं। चलिए बात करते हैं अन्य प्रश्नों पे। किस देश की टेनिस खिलाड़ी जिनका नाम है गार्बिन मुगुरुजा ब्लैंको, ठीक है, नाम क्या है? गार्बिन मुगुरुजा ब्लैंको, इन, इन्होंने संन्यास की घोषणा की है, तो ये स्पेन की हैं और एक टेनिस खिलाड़ी हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है इनका संबंध किससे है, गार्बिन मुगुरुजा ब्लैंको का, तो स्पेन से, और ये टेनिस खिलाड़ी हैं। किस राज्य में दुर्लभ तितली जिसका नाम है नेप्टिस फिलारा, इसकी खोज की गई है? तो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में।
डेटा ट्रैफिक के मामले में विश्व का सबसे बड़ा मोबाइल ऑपरेटर कौन बना है? तो दोस्तों रिलायंस जियो। किस देश ने एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा पेश की है? तो जिम्बाब्वे, उसका नाम है जिग। किसे राष्ट्रीय महिला हॉकी कोच नियुक्त किया गया? तो दोस्तों उनका नाम है हरेंद्र सिंह, ठीक है। लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा बन गया है? तो दोस्तों उसका नाम है H D F C bank. Bharat और किस देश के बीच सैन्य, संयुक्त सैन्य अभ्यास दस्तलीक आयोजित किया गया है? तो दोस्तों उज्बेकिस्तान। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है दस्तलीक, ठीक है। ब्रिटेन ने किस देश में अपनी पहली महिला उच्चायुक्त लिंडी कैमरून को नियुक्त किया है? तो दोस्तों भारत में। वैश्विक साइबर अपराध सूचकांक में कौन से इस पर है? तो दोस्तों रूस। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो दोस्तों किर्गिस्तान में। तो दोस्तों वैश्विक साइबर क्राइम में रूस टॉप पर है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखेंगे आप। तो रसिया के हैकर यूट्यूब चैनल बहुत हैक करते हैं, ठीक है। हरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों यूएसए, ठीक है। क्या नाम है? Hurun global unicorn index. QS university ranking में कौन सा भारतीय यूनिवर्सिटी शीर्ष पर है? तो दोस्तों JNU, Jawaharlal Nehru university. Most criminal countries की रैंकिंग में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो दोस्तों वेनेजुएला। किस राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश। किस देश ने अंगारा एएस रॉकेट का सफल परीक्षण किया है? तो दोस्तों रूस ने। अडानी ग्रुप ने कहा दुनिया का सबसे बड़ा नवीकरण ऊर्जा पार्क बनाया? तो दोस्तों गुजरात में। कौन से ग्रुप ने? अडानी ग्रुप ने नवीकरणीय ऊर्जा पार्क बनाया, कहाँ पे? गुजरात में, सबसे बड़ा दुनिया का। किसने विश्व साहित्य पुरस्कार जीता है? तो दोस्तों ममता जी सागर, जो कन्नड़ एक कवि हैं, तो विश्व साहित्य पुरस्कार इन्होंने जीता है। किसे हार्वर्ड द्वारा South Asian person of the year नामित किया गया? तो दोस्तों अवंतिका बंदनपू जी को। 500 टी ट्वेंटी छक्का लगाने वाले पहले भारतीय रोहित शर्मा। स्पेस इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो दोस्तों संजना सांघी जी को। आईपीएल में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड किसने बनाया? तो दोस्तों सनराइजर्स हैदराबाद ने लगभग दो सौ सतासी रन मारे थे इन लोगों ने। इसरो की टीम को किस मिशन के लिए John L Jack Swigert junior पुरस्कार के लिए चुना गया? तो दोस्तों चंद्रयान थ्री के लिए, ठीक है। तो आप ये इंपॉर्टेंट है, जॉन एल जैक, ठीक है, तो चंद्रयान थ्री के लिए पुरस्कार के रूप में इनको चुना गया, ठीक है, टीम को इसरो के। हाइब्रिड पिच तकनीकी का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा बना है? तो दोस्तों धर्मशाला, ठीक है, हाइब्रिड पिच तकनीकी का प्रयोग करने वाला।
अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ें। Thank you very much.